Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम आयु संबंधी प्रश्न, Age Problem के जो क्वेश्चन हैं उन्हें आज आप देख लीजिए। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण हैं और एक ही ट्रिक से सभी प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रमेश की आयु अपने पुत्र राहुल की आयु से चार गुना है। ठीक है, देखिए ये हो गया आपका रमेश, ये हो गया आपका रमेश और ये हो गया आपका राहुल। ठीक है, ये हो गया राहुल। तो रमेश की आयु अपने पुत्र राहुल की आयु से चार गुना है, राहुल की आयु से चार गुना है। अगर राहुल की आयु एक होगी तो रमेश की कितनी हो जाएगी? चार हो जाएगी, क्योंकि चार गुना है। कब की है ये? वर्तमान। वर्तमान का मतलब प्रेजेंट की आयु है, ये प्रेजेंट की आयु है। ठीक है, उसने कहा पांच वर्ष पूर्व। पांच वर्ष पूर्व का मतलब है पहले की तरफ, और बात कहेगा तो नीचे की तरफ। याद रहना, पांच वर्ष पूर्व बोला है तो आप वर्तमान से, प्रेजेंट से पांच वर्ष पहले चले जाइए, पांच वर्ष पहले चले जाइए। ठीक है, पांच वर्ष पूर्व रमेश की आयु अपने पुत्र राहुल की आयु से नौ गुना थी। कितनी थी? नौ गुना थी राहुल की आयु से, अपने पुत्र राहुल की आयु से नौ गुना थी। ये कब की है? ये है पांच वर्ष पहले की, वर्तमान से पांच वर्ष पहले की। अगर पहले कह दे, पूर्व कह दे तो आप प्रेजेंट से ऊपर की तरफ चले जाना, अगर बाद कह दे तो प्रेजेंट से नीचे की तरफ आ जाना, ये समझने के लिए। अब देखिए तरीका इसमें आसान क्या है, जो नीचे वाला रेशियो है उनका अंतर ले लो, चार का और एक का अंतर कितना आ जाएगा भैया? तीन आ जाएगा। चार का और एक का अंतर तीन। अब क्या करना है, क्रॉस गुना, इन रेशियो का क्रॉस गुना। तो एक का गुना नौ से करूंगा नौ रहेगा, और चार का गुना एक से करूंगा चार रहेगा, और नौ का चार का कर दो अंतर, नौ का चार का अंतर कर दो पांच आ जाएगा। इसे बट्टे में लिख देना है। पहले तो नीचे वाले अनुपात का अंतर करके लिख देना है, फिर क्रॉस गुना करेंगे उनका अंतर करके बट्टे में लिख देंगे। फिर कितने वर्ष पहले की बात की उसने, पांच वर्ष, तो पांच से गुना कर दो, पांच से पांच कटा, बचा कितना, तीन। आपसे पूछा कि रमेश की वर्तमान आयु क्या है। मैं आपको जो चीज बता रहा हूं उसे हमेशा याद रखना कि वर्तमान की आयु पूछी है तो वर्तमान वाले रेशियो से गुना मत करना। इस तीन का गुना अगर आप वर्तमान के रेशियो से कर दोगे तो तीन का गुना चार से कर दोगे बारह हो जाएगा, लेकिन बारह तो आपके ऑप्शन में ही नहीं है, आंसर नहीं दे रखा। याद रखना जो पूछा जाएगा उस अनुपात से कभी गुना मत कर देना, उसके अपोजिट दूसरा दे रखा है उससे गुना कीजिए। तो देखिए रमेश का पांच वर्ष पहले का अनुपात हमारे पास नौ है, तो तीन का गुना नौ से कर दूंगा कितना हो जाएगा भैया, सत्ताईस। यानी कि पांच वर्ष पहले उसकी आयु सत्ताईस वर्ष थी। अब वर्तमान पूछा है, मैंने पांच वर्ष पहले की निकाल ली, तो यहां से मैं पांच जोड़ के वर्तमान में आ जाऊंगा, तो सत्ताईस में पांच जोड़ूंगा तो सत्ताईस में पांच जोड़ूंगा कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। यानी कि वर्तमान में उसकी आयु कितनी, बत्तीस वर्ष हो जाएगी। बी ऑप्शन हो जाएगा सही जवाब। ठीक है, समझ में आया, कोई दिक्कत किसी को? अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, आठ वर्ष पूर्व विशाल की आयु शेखर की आयु से चार गुना थी। आठ वर्ष पूर्व, देखिए यहां पे सबसे पहले तो मैं प्रेजेंट लिख लेता हूं, यानी कि वर्तमान, ठीक है, वर्तमान मैंने लिख लिया। कौन कौन व्यक्ति है? विशाल और शेखर, दो व्यक्ति हैं वर्तमान में, एक विशाल है और दूसरा शेखर है, ठीक है, ये दो व्यक्ति हैं, विशाल और शेखर। आठ वर्ष पूर्व, आठ वर्ष पूर्व, पूर्व कहा उसने तो कहां ले जाना, ऊपर की तरफ जाना है। आठ वर्ष पूर्व कह दिया तो ऊपर की तरफ चला जाइए, आठ वर्ष पूर्व ऊपर आके। इनकी आयु कितनी थी? चार गुनी थी, यानी कि विशाल की आयु शेखर से चार गुनी थी। विशाल की आयु चार गुनी थी शेखर से, तो शेखर की एक हो गई, विशाल की चार गुनी हो जाएगी। ये पांच वर्ष पहले की है, वर्तमान से ऊपर जा रहे हैं तो पहले की है। फिर उसने कहा है कि आठ वर्ष बाद, यानी कि वर्तमान से प्रेजेंट से आठ वर्ष बाद बोला है तो नीचे आ जाइए, आठ वर्ष बाद बोला है तो नीचे आ जाइए। आठ वर्ष बाद विशाल की आयु शेखर से दोगुनी होगी। जो विशाल की आयु है, विशाल की जो आयु है शेखर से दोगुनी होगी, विशाल की आयु दोगुनी होगी शेखर से, ठीक है। ये इनका रेशियो आ गया। मैंने क्या बताया कि नीचे वाले रेशियो का हमेशा अंतर करके लिख दो तो दो और एक का अंतर एक आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, क्रॉस गुना, एक का गुना चार से कर दो चार रहेगा, दो एक कम दो रहेगा और दोनों का अंतर करेंगे तो दो आ जाएगा, तो बट्टे में दो लिख दो, ठीक है। गुने कितने से, आठ वर्ष ये रहा, आठ वर्ष ये रहा, कितना वर्ष हो गया, सोलह वर्ष हो गया, तो सोलह लिख दीजिए। दो से कटा दो सोलह को आठ बार में जाएगा। अब आपसे क्या पूछा है, शेखर की वर्तमान आयु क्या है। शेखर की वर्तमान आयु यानी कि प्रेजेंट की पूछा उसने, प्रेजेंट की, शेखर की। तो देखिए क्या करेंगे, वर्तमान का तो कोई रेशियो है नहीं, अगर होता तो भी गुना नहीं करते, क्योंकि जो आपको दे रखा है ना वर्तमान का पूछा है तो वर्तमान से गुना नहीं करना। अब शेखर की आयु पूछी है तो शेखर का जो पांच वर्ष पहले का रेशियो दे रखा है उससे गुना कर दो, आठ वर्ष पहले के रेशियो से, तो आठ का गुना एक से करूंगा तो आठ हो जाएगा। यानी कि शेखर की वर्तमान से आठ वर्ष पहले आयु कितनी थी, आठ वर्ष थी। अब मैं इसमें आठ वर्ष जोड़ के वर्तमान में आ जाऊंगा तो शेखर की आयु कितनी हो जाएगी, सोलह वर्ष हो जाएगी। कितनी हो जाएगी भैया, सोलह वर्ष हो जाएगी शेखर की आयु। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। समझ में आ गया। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ए तथा बी की आयु का अंतर सोलह वर्ष है। भाई ए और बी की आयु का अंतर, यानी कि ए और बी की आयु का अंतर, अंतर कितना है इन दोनों का अंतर, अंतर दे रखा आपको सोलह वर्ष, ठीक है, अंतर दे रखा है सोलह वर्ष। छह वर्ष पहले ए की आयु बी की आयु से तिगुनी थी। छह वर्ष पहले, यानी कि ये हमारा प्रेजेंट हो गया।
प्रेजेंट हो गया, ठीक है। कौन कौन व्यक्ति हैं आपके पास उसे पहले लिख लीजिए। दो व्यक्ति हैं ए और बी, यानी कि पहला व्यक्ति ए, दूसरा व्यक्ति बी हो गया, ठीक है। अब उसने कहा छह वर्ष पहले, तो आप प्रेजेंट से छह वर्ष पहले आ जाइए। छह वर्ष पहले चले गए आप, छह वर्ष जब पहले चले गए तो ए की आयु बी की आयु से तीन गुनी थी, जो ए की आयु है तीन गुनी थी बी की आयु से, तो बी की एक हो जाएगी, ठीक है, तीन गुनी हो गई। छह वर्ष ऊपर की तरफ जाना तो पहले याद रखना। अब यहां पे पूछ रहा है कि बी की आयु से तीन गुनी थी तो प्रत्येक की वर्तमान आयु ज्ञात करना, प्रेजेंट की आयु बता देनी है दोनों की। देखिएगा हमारे पास अंतर दे रखा है सोलह वर्ष का। जब हमारे पास अंतर होता है तो हम अनुपातों का अंतर करते हैं, तो अनुपात का अंतर कितना हो जाएगा, तीन और दो, तीन और एक का अंतर दो, दो से कटा दो आठ बार में। जब योग दिया जाए तो अनुपातों का योग कर लो, अंतर दिया जाए तो अनुपातों का अंतर, एलसीएम दिया जाए तो अनुपातों का एलसीएम, ठीक है। चलिए कितना आ गया, आठ आ गया। अब हमसे पूछ रहा है वर्तमान आयु, तो वर्तमान का कोई रेशियो तो है नहीं, अगर रेशियो होता भी तो भी उससे गुना नहीं करते। अब आठ का गुना कर दो तीन से, आठ त्रिक का चौबीस, आठ एक कम आठ, तो हमने ये वर्तमान से प्रेजेंट से छह वर्ष पहले की आयु निकाल ली दोनों की। अब क्या करेंगे, चौबीस में मैं छह जोड़ दूंगा तो ए की आयु हो गई तीस वर्ष वर्तमान में आके, और आठ में छह जोड़ दूंगा तो बी की आयु कितनी हो गई, चौदह वर्ष वर्तमान में आने की। ये भाई छह वर्ष पहले की तो आयु निकाली है, वर्तमान में आएंगे छह वर्ष चल के आएंगे तो तीस वर्ष होगी इसकी, इसकी होगी चौदह, तो तीस और चौदह किस ऑप्शन में भाई, तीस और चौदह सी ऑप्शन में है। ये हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक लड़के की आयु उसके पिता की आयु की एक बट्टा तीन है। प्रेजेंट लिख लो, प्रेजेंट है ये, ठीक है। एक वो है लड़का और लड़के का क्या हो गया, पिता, ठीक है। अब देखिए कहा जो गया है उसे ध्यान से देखना, लड़के की आयु उसके पिता की आयु की एक बट्टे तीन है, यानी कि पिता की एक बट्टे तीन का मतलब है पहले लड़के का आ गया, ऊपर वाली आयु लड़के की होगी, पिता की आयु तीन हो जाएगी, एक बट्टे तीन का मतलब ये हो गया। फिर बोला बारह वर्ष बाद, बाद की बात है तो नीचे आ जाइए उतर के, बारह साल बाद की बात है तो प्रेजेंट से नीचे आ जाइए, ठीक है। और पहले की बात रहती है, पूरब की बात रहती है तो ऊपर चले जाते हैं। उसने बोला कि बारह वर्ष बाद लड़के की आयु पिता की आयु से आधी हो जाएगी, जो लड़का है उसकी आयु पिता की आयु से आधी हो जाएगी, तो पिता की आयु कितनी हो जाएगी, चार, और लड़के की आधी हो जाएगी तो चार का आधा दो। भाई रेशियो प्रेजेंट में तीन था और बारह साल बाद आएंगे तो पिता का रेशियो आगे की तरफ तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, उम्र बढ़ेगी पिता की, ठीक है। चलिए यहां तक बात क्लियर हो गई, लड़के की उम्र आधी हो जाएगी पिता की। तो फिर क्या कहा उसने, लड़के की वर्तमान आयु क्या है, लड़के की वो वर्तमान आयु पूछ रहा है इस लड़के की। नीचे वाले अनुपात का अंतर मैंने बताया है, तो दो और चार का अंतर करेंगे तो दो आ जाएगा, फिर क्रॉस गुना कर लीजिए, चार एक कम चार, दो त्रिक का छह, चार का और छह का अंतर भी दो आ जाएगा। कितने साल की बात है, बारह साल की बात है, तो बारह से कटा दो, दो से कटाएंगे दो छिक्के बारह और छह दुने का बारह, बारह निकल के आ गया। वर्तमान आयु पूछी है लड़के की वर्तमान आयु, तो वर्तमान वाले से तो गुना करना नहीं है, दूसरे से करना है। तो बारह का गुना करूंगा, लड़के का रेशियो कितना है बारह साल बाद का दो, तो बारह का गुना दो से करूंगा तो कितना हो जाएगा भैया, चौबीस हो जाएगा। बारह साल बाद का रेशियो चौबीस है, बारह साल बाद की उम्र चौबीस है, लेकिन वर्तमान में जाना है हमें पहले, तो बाद की तो निकाल ली, अब पहले जाएंगे तो बारह वर्ष माइनस करके जाएंगे पीछे की तरफ, ये तो बाद की निकाली है तो बारह वर्ष पहले जाएंगे, तो चौबीस में से बारह घटा के आ जाओ पहले, तो कितनी हो जाएगी, चौबीस में से बारह घटा देंगे तो लड़के की उम्र हो जाएगी बारह वर्ष, यानी कि सी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक विवाह छह वर्ष पूर्व हुआ, छह वर्ष पूर्व यानी कि छह वर्ष पहले हुआ था वर्तमान से, ठीक है, ये कहा है। उसकी आयु उसके विवाह के समय की आयु से एक पूर्णांक एक बट्टे चार गुना है, उसके पुत्र की आयु उसकी आयु की एक बट्टे दस गुना है, उसके पुत्र की आयु वर्तमान क्या है, पुत्र की वर्तमान आयु क्या है। देखिए इसमें कहा गया पहले तो विवाह, ठीक है, विवाह के बाद में आ जाएंगे अब, अब के बाद में फिर पुत्र है, ठीक है, ये तीन रेशियो हैं यहां पे, तीन है। देखिए अब यहां पे हमसे क्या कहा गया है, विवाह के समय की अगर हम बात करें तो चार एक कम चार, चार में एक जोड़ेंगे पांच बट्टे चार हो जाएगा, पांच बट्टे चार, पांच बट्टे चार का मतलब क्या है कि अब की आयु उसकी पांच हो जाएगी, तो विवाह के समय की आयु उसकी कितनी हो जाएगी चार, ठीक है, विवाह के समय की आयु चार हो जाएगी और अब की आयु पांच। अच्छा, विवाह के समय की आयु चार थी, अब की पांच है। अब यहां पे आ गया आपका पुत्र, अब यहां पे क्या आ गया आपका पुत्र आ गया, इसकी हमें कोई आयु दे रखी है नहीं दे रखी। तो क्या करते हैं, आपको यह बात अच्छे से मालूम है, ये बात आपको अच्छे से मालूम है कि ये विवाह के समय की चार है रेशियो, अब का पांच है, तो इसके बराबर वाला यहां पे आ जाएगा पांच। कैसे आ जाएगा आगे चलते हैं। फिर उसने कहा कि उसकी आयु के एक बट्टे दस गुना हो जाएगी, उसके पुत्र की आयु उसकी आयु के एक बट्टे दस हो जाएगी, पुत्र की आयु उसकी अब की आयु के एक बट्टे दस, यानी कि पुत्र की एक होगी तो अब उसकी कितनी हो जाएगी दस हो जाएगी। अब ये वाली जगह खाली है तो इसके बराबर वाला रेशियो यहां आ जाएगा, जैसे ये जगह खाली थी इसके बराबर वाला रेशियो यहां आ गया था, अब ये जगह खाली रहेगी तो इसके बराबर वाला रेशियो यहां आ गया। दस का गुना चालीस, दस का गुना कर दो चार से तो चालीस, ये पचास और ये पांच, ठीक है, पांच अट्ठे चालीस, पांच से दस बार में कटेगा, पांच एकम पांच कटेगा, ठीक है। ये कटने के बाद में विवाह की आयु और अब की आयु का अंतर कितना भैया दो, ये कटने के बाद में दोनों का अंतर कितना आया दो, ये विवाह और अब का अंतर आया है दो, यानी कि विवाह की आयु आठ है और अब की आयु दस है, ठीक है, कितना अधिक है, दस अधिक है। लेकिन विवाह की आयु छह थी, याद रखना विवाह के समय की आयु कितनी थी, छह थी, तो ये दो बराबर कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। जब दो बराबर छह तो एक बराबर कितना, तीन। तो उस पूछा है उसके पुत्र की वर्तमान आयु क्या है, तो पुत्र की वर्तमान आयु हो जाएगी तीन। ये आपका सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन। क्लियर?